जय हिंद दोस्तों, आज की मैराथन क्लास में मैं आपके लिए गणित विषय की लंबाई, भार, आयतन, समय और जो मुद्रा है इस टॉपिक में आपके सिलेबस में इनकी इकाइयों के बारे में बताऊंगा, तो ध्यान से देखना, आपको इजीली समझ आ जाएगा। ठीक है, वीडियो को लाइक शेयर नहीं करा, जल्दी से वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। देखिए मैं इसकी बहुत अच्छी ट्रिक बताता हूँ, पहले यहाँ पे मैं एक ट्रिक लिख भी देता हूँ, इसको ध्यान रखना, आपको बहुत ईजी हो जाएंगी कोई भी इकाइयों के कन्वर्ट करने में। जैसे कि यहाँ पे मैं लिख दे रहा हूँ अभी मिली, इसके आगे जो भी इकाई हो मीटर में हो तो मिली लीटर है ना, जो भी इकाई होगी वो इसके आगे भी आप जोड़ सकते हैं। इसके बाद में नीचे है मिली सेंटी, फिर होगी डेसी और फिर आगे होगी ग्राम, लीटर या मीटर, लीटर या मीटर। ठीक है, ये मूल इकाई होती हैं ग्राम, लीटर, मीटर। ठीक है, मूल मात्रक होते हैं। इसके बाद होगा डेका, फिर आगे होगा हेक्टो, फिर आगे होगा किलो और अंत में होगा मीरिया। ये सारी इकाइयाँ हैं। अब देखना इसकी ट्रिक क्या है दोस्तों। अब सबसे छोटी इकाई, सबसे छोटी इकाई कौन सी होगी? मिली होगी। ठीक है, ये कैसी है? सबसे छोटी इकाई, छोटी इकाई, और सबसे बड़ी इकाई होगी मीरिया। ठीक है, बड़ी इकाई सबसे बड़ी। अब इसको याद रखना तो इजीली आप जितनी भी यहाँ पे इकाई होंगी आपस में एक दूसरे में इनको कन्वर्ट कर पाएंगे। देखना इसी में और समझना, जैसे कि यहाँ से बात करें डेसी को मिलीलीटर में बदलना हो, कोई भी इकाई होगी उसकी डेसी इकाई को मिलीमीटर, तो ऊपर जाएंगे एक दो, तो दो ज़ीरो बढ़ा देंगे। ठीक है, नीचे आएंगे, जैसे कि यहाँ से समझिए, देखिए मैं एग्जांपल समझाता हूँ, अब थोड़ा सा पहले समझ लीजिए। ऊपर जाएंगे, देखिए ऊपर जब भी जाएंगे, ठीक है, नीचे से ऊपर जाएंगे तो उतनी डिजिट, जितनी डिजिट ऊपर जाएंगे उतनी जीरो का मल्टीप्लाई होगा, और जितने नीचे आएंगे उतनी जीरो का यहाँ पे क्या लगेगा, भाग लगेगा। बस दो चीज़ याद रखना, नीचे आएंगे, ऊपर से नीचे आ रहे हैं तो भाग लगाएंगे, और नीचे से ऊपर जा रहे हैं तो गुणा करेंगे। कैसे, अभी आपको मैं क्लियर कर देता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पे देखना, यहीं पे समझा देता हूँ। जैसे कि आपके सामने आ गया कि 9 ग्राम है, ठीक है, 9 ग्राम को किस में बदलना है आपको, मिलीलीटर में बदलना है। तो 9 ग्राम देखें कहाँ पे है, यहाँ पर है ग्राम, तो मिलीलीटर में इसको किस में बदलना है, मिलीलीटर में बदलना है। मिलीलीटर देखें जिसमें बदलना है उसमें देखें, देखिए ग्राम यहाँ है और मिलीलीटर यहाँ है, यानी कि एक दो तीन, तीन डिजिट ऊपर है कौन, मिली। तो इसमें क्या करेंगे, देखिए नीचे से ग्राम से ऊपर जा रहे हैं तो ऊपर जब भी जाएंगे तो उतनी जीरो इसमें बढ़ा देंगे, तीन, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा 9000 मिलीलीटर, यानी कि 3 ग्राम बराबर कितना हो जाएगा 9000 मिलीलीटर। समझ में आ गया, बहुत सिंपल है। अब इसका मैं उल्टा भी आपको समझाने की कोशिश करता हूँ, जैसे कि मान के चलिए यहीं पे साइड में समझाता हूँ। अब ऐसा प्रश्न आ जाए कि देखिए प्रश्न ऐसा आ जाए कि एक या पंद्रह कुछ भी ले ले, पंद्रह सेंटी पंद्रह सेंटीमीटर, मीटर में इकाई आ जाएगी तो मीटर की बात कर लेना, पंद्रह सेंटीमीटर को किसमें बदलना है कि इसको बदलना है, मान के चलिए डे का मीटर में बदलना है, डेका में बदलना है, ठीक है, डेका मीटर में। सेंटीमीटर देखिए यहाँ है, ऊपर है, और कहाँ डेका नीचे आ रहा है, एक दो तीन, तीन नीचे आ रहे हैं, तो नीचे जब भी आएंगे उतनी ज़ीरो का भाग लगाएंगे, एक दो तीन, तो पीछे से तीन अंक बाद पंद्रह पे दशमलव लगा दें, एक दो और तीन अंक बाद कितना आएगा, दशमलव जीरो वन फाइव डेका मीटर। बात क्लियर है? बस इसको याद रखना, मिली सेंटी, इसको याद रख कैसे रख सकते हैं, milli centi deci gram litre metre deca hecto kilo myriad, बार बार दोहराएंगे तो इसको याद हो जाएगा। अब चलिए हम सीधा आगे बढ़ते हैं। तो कुछ जो महत्वपूर्ण इकाई हैं उनके बारे में मैं आपको बताता हूं, और जो अभ्यास प्रश्न होंगे उनसे भी आपको प्रैक्टिस कराने की कोशिश करूंगा, जिससे कि परीक्षा में आपको मदद मिले। सबसे पहले हम बात करते हैं लंबाई का जो मापन है या लंबाई की इकाई है उनको देख लेते हैं। लंबाई का मापन, देखिए लंबाई को आपने देखा होगा, लंबाई को किन इकाइयों में मापा जाता है, जैसे कि आप कोई दूरी नापते हैं मीटर में नापते होंगे, या फिर सेंटीमीटर में, किलोमीटर में, फुट में, इंच में। तो इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी आपको होना चाहिए। जैसे कि आपसे पूछ ले एक किलोमीटर, ठीक है, किलोमीटर आपने सुना होगा, एक किलोमीटर बराबर कितने मीटर होते हैं, तो आपको पता होना चाहिए एक हज़ार मीटर होते हैं। उल्टा भी पूछ सकते हैं, एक हज़ार मीटर बराबर एक किलोमीटर। क्लियर है। आगे हम बात करें एक मीटर बराबर पूछे, एक मीटर में कितने सेंटीमीटर होते हैं, तो आप बताएंगे सौ सेंटीमीटर। ठीक है, बहुत छोटी छोटी इकाई है, इनके बारे में जानकारी होना चाहिए। अब एक मीटर में मिलीमीटर पूछे तो सेंटीमीटर तो आपने बता दिए सौ सेंटीमीटर, एक मीटर मिलीमीटर पूछे तो आप बताएंगे कितना, एक हज़ार मिलीमीटर। देखिए इनको आप चेंज भी कर सकते हैं, जैसे कि अभी मैंने आपको बताया था milli centi deci gram litre metre deca hecto kilo myriad, जो ट्रिक वाली आपको अभी मेथड बताई उससे भी इनको कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन वो जो महत्वपूर्ण इकाई है उनको याद करेंगे तो ज़्यादा ठीक रहेगा। एक फुट, एक फुट बराबर कितने इंच होते हैं, तो आपको पता होना चाहिए एक फुट बराबर बारह इंच होते हैं। ठीक है, अब एक इंच की ही बात कर लें तो एक इंच में कितने सेंटीमीटर होते हैं, तो आप बताएंगे दो दशमलव पाँच चार सेंटीमीटर। देखिए लंबाई की जो इकाई है महत्वपूर्ण वो हमने यहाँ पर देख ली है। क्लियर है। अब देखिए कुछ अभ्यास प्रश्न भी यहीं पे देख लेते हैं इसी के लंबाई के। देखिए यहाँ से कैसे अभ्यास प्रश्न आएंगे परीक्षा में, तो देखना देखना और समझना। ठीक है, तो देखिए पहला जो क्वेश्चन है वो हम ले लेते हैं यहाँ से।
पहला क्वेश्चन है कि दो किलोमीटर सात हेक्टोमीटर और पाँच डेकामीटर में कितने मीटर होंगे? ठीक है, आपके सामने प्रश्न है स्क्रीन पर, पढ़ सकते हैं। दो किलोमीटर और सात हेक्टोमीटर और पाँच डेकोमीटर में पूछ रहा है कितने मीटर होंगे। बदल किसमें आ रहा है, मीटर में चेंज करा रहा है। बात क्लियर है। अब देखिए मीटर में चेंज करा रहा है तो आपको अभी मैंने बताया था, आप भूल जाते हैं तो उसको फिर से लिख लीजिएगा, है ना। जो मैंने अभी ट्रिक बताई थी आपको उसको आप लिख भी सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए मैं फिर से लिख देता हूँ, मिली, फिर क्या था, सेंटी, डेसी, ग्राम, यहाँ पे क्या आएगा, लीटर, मीटर, ठीक है, ग्राम, लीटर, मीटर, डेका, हेक्टो और किलो और क्या होगा, मीरिया। देखिए इसको आप याद कर लेते हैं तो फिंगर पे भी इसको इजीली काउंट कर सकते हैं, ठीक है, और नहीं तो आप ऐसे ही लिख भी सकते हैं। अब मीटर में चेंज करना है तो क्वेश्चन को ध्यान से समझना। देखिए दो किलोमीटर है, पहले दो किलोमीटर, ठीक है, इसको पहले मीटर में बदलें, दो किलोमीटर को मीटर में बदलेंगे। किलोमीटर कहाँ है, यहाँ पे है, मीटर कहाँ है, ऊपर है, एक दो तीन, यहाँ है मीटर, तो एक दो तीन डिजिट ऊपर है, तो जब भी होगा ऊपर तो उतनी जीरो का गुणा करेंगे, यानी एक दो तीन, तो दो किलोमीटर बराबर कितना होगा, दो हज़ार मीटर, ठीक है। प्लस करेंगे सात हेक्टोमीटर, हेक्टा कहाँ है, यहाँ पे है, बदलना मीटर में है तो इससे ऊपर है, तो देखिए सात और एक ऊपर है मीटर, एक ज़ीरो का गुणा करेंगे, प्लस पाँच डेका मीटर, सॉरी हेक्टा यहाँ है, मीटर यहाँ है, एक दो आएगा, दो ज़ीरो। अब कह रहा है कि पाँच डेका मीटर, तो देखिए पाँच और डेका कहाँ यहाँ है और मीटर में बदलना है, एक ऊपर, तो ऊपर एक ज़ीरो, तो ये सारी इकाई किसमें बदल गई, मीटर में बदल गई, इनको प्लस कर लेंगे हम। देखिए एक के नीचे एक लिख कर प्लस कर सकते हैं, ज़ीरो फाइव सेवन टू, तो ये किसमें बदल गई, मीटर में, तो सत्ताईस सौ पचास मीटर। तो देख लीजिए उत्तर आपका कौन सा होगा, ऑप्शन बी वाले यहाँ पे राइट हो जाएगा। क्लियर है, बहुत इजी है, बस इसको आप समझ लेते हैं तो आपको समझ में आ जाएगा। और बाकी मैंने कंप्लीट सिलेबस के अनुसार डिटेल में मैथमेटिक्स पढ़ाया है, नीचे डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना, तीस से पैंतीस वीडियोस होंगी, आप दो से तीन दिन में बहुत इजीली देख सकते हैं, ठीक है। बस ये रिवीजन के लिए क्लास है, और आगे मैं आपके लिए ज्योमेट्री की बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास शायद कल ही करा दूंगा, एक से दो और महामैराथन की क्लास आपको मिलेंगी, और बाकी जो आवश्यक चीज़ें होंगी वो मैं आपको यहाँ पे पढ़ाऊँ, क्योंकि परीक्षा आपके बिल्कुल एकदम नज़दीक है। अब हम यहाँ पे दूसरा जो प्रश्न है इसकी ओर आगे बढ़ते हैं। दूसरा अभ्यास प्रश्न देखिएगा यहाँ पे। दूसरा अभ्यास प्रश्न क्या है, मैं यहाँ पे ऊपर लगा भी देता हूँ प्रश्न को, तो ध्यान से देखना, पढ़ना आप। प्रश्न कह रहा है कि एक वस्तु एक वस्तु की लंबाई पाँच डेसीमीटर तथा चार मिलीमीटर है, इसकी लंबाई मीटर में ज्ञात करना है। अब देखना इसका उत्तर हमें किसमें बताना है दोस्तों, इसका बताना हमें मीटर में बताना। तो फिर से यहाँ पे देखें, बस आपको देखिए पहले क्या है, पाँच डेसीमीटर, बदलना मीटर में है, बदलना आपको मीटर में है। तो अब मैं लिख नहीं रहा हूँ आपके सामने, अभी लिखा था मैंने। अब देखिए क्या है यहाँ पे, पाँच डेसीमीटर और मीटर में बदलना है, डेसी ऊपर आता है, देखिए मिली सेंटी डेसी और फिर ग्राम लीटर मीटर, यानी डेसी से नीचे एक अंक आएंगे मीटर में बदल जाएगा, यानी एक जीरो का भाग लगाएंगे, दस का प्लस करना होता है, ठीक है। अब क्या है, चार मिलीमीटर, तो मिलीमीटर, ठीक है, क्या है चार मिलीमीटर, और इसको किसमें बदलना है, मीटर में। तो देखिए मिली लीटर या मीटर बात वही होती है, ऊपर से पढ़े मिली लीटर पर सेंटी आ जाएगा, देखिए सेंटी डेसी दो और मीटर पे आके तीन, तो यहाँ पे कितने जीरो का भाग लगेगा, एक दो तीन जीरो का भाग लगेगा, ठीक है। तो किसमें बदल जाएगा हमारा जो भी आंसर आएगा वो मीटर में चेंज हो जाएगा। तो देखिए इसमें भाग लगाएंगे यहाँ पे, तो एक अंक बाद दशमलव पॉइंट जीरो फाइव, यहाँ पे पीछे से तीन अंक बाद दशमलव एक दो तीन, ठीक है, पॉइंट जीरो। तो उत्तर यहाँ पे कितना होगा, पॉइंट फाइव में हम भाग लगाएं जीरो जीरो फोर का, तो ऊपर दो जीरो, फोर जीरो फाइव कितना आएगा, पाँच सौ चार मीटर। उत्तर चेक कर लीजिए कौन सा है, पाँच सौ चार मीटर ए वाला। बात क्लियर है, जब भी ऊपर से नीचे आएंगे तो भाग लगाएंगे, नीचे से ऊपर जाएंगे तो क्या करेंगे, गुणा करेंगे, ठीक है। लंबाई के इकाइयों से प्रश्न ऐसे आ सकते हैं। चलिए हम वीडियो में आगे बढ़ते हैं। यदि अभी तक वीडियो को लाइक नहीं करा, जल्दी से वीडियो को लाइक करिए और चैनल पहली बार चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, ठीक है। अब आगे देखिए यहाँ पर भार या जिसको हम क्या कहते हैं, वजन भी कहते हैं, ठीक है। आपने अपना वजन बहुत तुला होगा तो आप अपना जितना भी भार है वो नीचे कमेंट्स में एक बार बताइएगा, ठीक है। देखिए भार है, इसकी मापन की क्या क्या इकाई होती है, इनके बारे में कुछ के बारे में हमें बहुत अच्छे से जानकारी होना चाहिए। जैसे कि यहाँ पे बात करें एक मीट्रिक टन, एक मीट्रिक टन कितना होता है आपने बहुत सुना होगा, यदि आप खेती किसानी से संबंधित होंगे तो एक मीट्रिक टन होता है दस क्विंटल, ठीक है, दस क्विंटल बराबर होता है एक मीट्रिक टन, क्लियर है। और एक क्विंटल, एक क्विंटल की बात करें तो एक क्विंटल में किलो पूछें तो आप बताएंगे एक हज़ार किलोग्राम, ठीक है, एक हज़ार किलोग्राम बराबर क्या होता है, एक क्विंटल होता है। और बात करें जैसे कि एक किलोग्राम की बात करें, ठीक है, एक किलोग्राम में आपसे पूछे कितने ग्राम होते हैं तो एक हज़ार ग्राम होते हैं, ठीक है। अब आगे हम और बात करें, एक ग्राम में पूछ लें कितने मिलीग्राम होते हैं तो आप बताएंगे एक ग्राम में कितने होते हैं, एक हज़ार मिलीग्राम होते हैं। ये बेसिक सी इकाई है, इनके बारे में आपको जानकारी होना चाहिए, ठीक है। अब देखिए हम इसके कुछ एक दो प्रश्न सॉल्व करके देखते हैं जो अभ्यास प्रश्न परीक्षा में पूछे जा सकते हैं। देखिए यहाँ पे हम क्वेश्चन लेते हैं, तो देखिए मैं आपके सामने यहाँ पे लगा देता हूँ क्वेश्चन। तो क्वेश्चन ध्यान से पढ़िएगा। देखिए प्रश्न क्या है दोस्तों, प्रश्न है तीन ग्राम दो डेसीग्राम तथा पाँच सेंटीग्राम का मिलीग्राम में मान ज्ञात करना है। अब देखना दोस्तों मिलीग्राम में बदलना है, ठीक है। बाकी ट्रिक आपको सभी इकाइयों में सेम ही काम आएगी। देखिए मैं फिर से यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, बार बार इसलिए लिख रहा हूँ ताकि ताकि आपको समझ आए। क्या था यहाँ पे मिली सेंटी डेसी, यहाँ पे क्या था ग्राम लीटर मीटर डेका हेक्टो किलो और मीरिया, ये सभी इकाइयों को बदलने में बहुत इजीली काम आएगी, ठीक है। अब यहाँ पे प्रश्न में कह रहा है कि देखिए मिलीग्राम में बदलाव आ रहा है, किसमें, मिलीग्राम में, ठीक है, मिलीग्राम में बदलना है। तो यहाँ पे मिलीलीटर है, यानी कि यहाँ पे मिलीग्राम कर लेना है ना, तो यहाँ पे मिलीग्राम में बदलना है। तो देखिए तीन ग्राम, ग्राम क्या है यहाँ पर, तो तीन ग्राम है और मिलीग्राम ऊपर ले जा रहा है एक दो तीन, तो जब भी ऊपर ले जाए उतनी जीरो मल्टीप्लाई, बीच में करना है प्लस, कितना है दो डेसी ग्राम, तो डेसी यहाँ पे है और किसमें बदलना है मिलीग्राम में, एक दो, तो इसमें दो जीरो को गुणा कर दें, प्लस पाँच सेंटीग्राम, पाँच सेंटीग्राम को मिलीग्राम में बदलेंगे तो एक ज़ीरो आएगी तो ज़ीरो, तो इसको प्लस कर सकते हैं आप। देखिए एक के नीचे एक भी लिख लें या फिर जैसे आप इसको प्लस करना चाहें, ज़ीरो फाइव टू और थ्री, तो कितना आ गया बत्तीस सौ पचास, किसमें बदलेगा ये मिली ग्राम में बदलेगा, ठीक है। ग्राम या फिर किलोग्राम किसकी इकाई होती है, वजन या भार की इकाई होती है। प्रश्न आप समझ गए, बस इस ट्रिक को याद रखेंगे तो सारी इकाइयों को आप आसानी से बदल पाएंगे, ठीक है। आपके सिलेबस में इकाइयों को बदलना। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, ध्यान से देखिएगा और समझिएगा। चलिए एक प्रश्न और इसी का हम ले लेते हैं ताकि आपको और अच्छे से क्लियर समझ आ जाए। देखिएगा अगला प्रश्न आपके सामने है, एक आटे के थैले का भार 1500 ग्राम 3000 मिलीग्राम है, 1500 ग्राम और 3000 मिलीग्राम है। आटे के थैले का भार किलोग्राम में बताना है। अभी हमने जो ट्रिक लिखी मैं इसको फिर से नहीं लिख रहा हूँ, अब इसे किलोग्राम में बदलना है, ठीक है। अब देखना सबसे पहले क्या है यहाँ पर 1500 ग्राम किलोग्राम में बदलना है, तो ग्राम से नीचे आए, ग्राम डेका, डेका एक, हेक्टो दो, किलो तीन, तो नीचे आए तो एक दो तीन से भाग लग जाएगा, तीन जीरो से, प्लस तीन हज़ार मिलीग्राम है, तो मिलीग्राम कहाँ होगा सबसे ऊपर, तो वहाँ से नीचे आएंगे तो नीचे भाग लगते हैं, सेंटी एक, डेसी दो, ग्राम तीन, डेका चार, हेक्टो पाँच और किलो छः। तो यहाँ पे कितनी ज़ीरो आएंगी, छः जीरो से यहाँ पे भाग लगेगा, ठीक है। तीन ज़ीरो से तीन ज़ीरो काट दें, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो, यहाँ पे एक दशमलव पाँच प्लस यहाँ पे पीछे से तीन अंक हुआ दशमलव एक दो तीन, इसके आगे ज़ीरो लगा सकते हैं। अब इसको प्लस कैसे करते हैं, मैं पिछली वीडियो में सिखा चुका, दशमलव नीचे दशमलव ज़ीरो ज़ीरो थ्री है और इससे पहले ज़ीरो है, जितने गैप है यहाँ पे ज़ीरो बढ़ा लें, थ्री ज़ीरो फाइव यानी कि वन पॉइंट फाइव ज़ीरो थ्री। किसमें बदल गया है, किलोग्राम में बदल गया। किसमें बदल गया ये, किलोग्राम में बदल गया। तो उत्तर कौन सा होगा आप चेक कर लीजिएगा, बी वाला ऑप्शन। क्लियर है, बस अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं, आयतन का मापन देखते हैं और उसके कुछ महत्वपूर्ण फॉर्मूले उनको भी देखते हैं। देखिएगा आगे आयतन का मापन, ठीक है, आयतन का मापन, आयतन का मापन कैसे किया जाता है। तो देखिए आयतन के कुछ महत्वपूर्ण फॉर्मूले हैं, इनके विषय में हम थोड़ी सी यहाँ पे चर्चा कर लेते हैं, जो कि परीक्षा में आपके बहुत ज़्यादा पूछे जाने के चांसेस हैं, ठीक है। अब देखिए कुछ मैं यहाँ पे फॉर्मूले बता रहा हूँ एक एक करके, इनको याद रखना। डायरेक्ट परीक्षा में आपको संख्या दी होंगी और जैसे कि लंबाई चौड़ाई है जो भी इसके फॉर्मूले में उपयोग होता है, सीधा पुट करना हो और आंसर निकालना होगी या फिर थोड़ा घुमा फिरा के पूछ लिया जाएगा, जिसकी हम ऑलरेडी क्वेश्चनों की प्रैक्टिस कर चुके हैं। तो अभी भी समय है दोस्तों, आपने वीडियोस नहीं देखी है कंप्लीट डिटेल वाली, तो इस वीडियो के बाद डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना। चलिए मैं आपके लिए कुछ महत्वपूर्ण फॉर्मूले हैं वो बता रहा हूँ, ये यहाँ पे याद रखना। आपसे पूछ ले कोई आयताकार कमरा हो, ठीक है, आयताकार कमरा हो या फिर संदूक, ठीक है, काफ़ी बार ऐसा पूछता है संदूक का, आ, या फिर इसी में जोड़ लीजिए घनाभ, ठीक है, इनका आयतन बताना, क्या बताना इनका आयतन, आयतन बताना। आयतन कैसे निकालेंगे, आयतन के लिए आयताकार कमरा यानी कि लंबाई अधिक हो, आयत कैसा होता है इस प्रकार से होता है, इसकी लंबाई अधिक होगी, मान के लिए एक्स है और चौड़ाई कम होगी बाय है, जो थ्री डी रूप में रहेगा, है ना। जब आयतन की बात करें वो थ्री डी रूप में रहेगा, जैसे संदूक हो गया, घनाभ हो गया, तो इसका आयतन हमें निकालना होगी, तो हमें ज़रूरत होगी लंबाई की इंटू चौड़ाई और इंटू ऊंचाई। हम तीनों का यदि मल्टीप्लाई कर देंगे तो इकाई जो आएगी वो घन इकाई में आएगी, जो भी होगी वो आयतन हमारा निकल जाएगा। क्लियर है। आगे बढ़ रहे हैं हम, घनाकार, देखिए घनाकार एक घनाभ हो गया, दूसरा घनाकार यानी कि वर्ग को ही आप थ्री डी में कर दें, घनाकार वस्तु का आयतन।
ठीक है, घनाकार वस्तु का आयतन कैसे निकालते हैं? आपके पास जो भी भुजा है उसका क्यू कर दीजिए, यानी कि तीन बार मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका क्या निकल जाएगा, आयतन निकल जाएगा। हमेशा आयतन घन इकाई में आता है। ठीक है, याद रखना, बहुत ही महत्वपूर्ण फॉर्मूले हैं रिवीजन के लिए। मैं आपको फिर से बता देता हूँ। देखिए, बेलनाकार कोई वस्तु है, बेलनाकार वस्तु, उसका आयतन पूछे, बेलनाकार वस्तु का आयतन, तो आप बताएंगे बेलनाकार वस्तु का आयतन निकालने का फॉर्मूला होता है पाई आर स्क्वायर एच, इकाई वही आएगी घन इकाई में। अब यहाँ पे देखिए आर क्या होगी, त्रिज्या, और एच क्या होगी, ऊंचाई होगी, इतना आपको पता होगा। आगे हम बढ़ते हैं, शंक्वाकार, कोई भी शंक्वाकार वस्तु है उसका आयतन, ठीक है, वस्तु का आयतन, तो शंक्वाकार वस्तु का आयतन क्या होता है दोस्तों, एक बटे तीन pi R square H, R again त्रिज्या, एच ऊंचाई और पाई का मान बाईस बटे सात, तो इकाई हमारी घन इकाई में ही आएगा आयतन। क्लियर है। अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिए इनको आपको दोहरा लेना है, एक दो बार दोहराएंगे तो आपको ऑटोमेटिक याद हो जाएंगे। गोले का आयतन, गोले का आयतन कितना होता है, गोले का आयतन, गोले का आयतन होगा चार बटे तीन पाई आर क्यू घन इकाई। ठीक है, आगे बढ़े हम। देखिए गोला हो गया, अर्ध गोले की बात करें, अर्ध गोला यानी कि आधा गोला, अर्ध गोले का आयतन क्या होगा, अर्ध गोले का आयतन होगा दोस्तों, इसका आधा कर दीजिए दो बटे तीन पाई आर क्यू. ठीक है, आर यहाँ पे त्रिज्या होगी, घन इकाई। इन फॉर्मूलों को आप दो से तीन बार लिख के याद कर लेना, सीधा आपको परीक्षा में इनकी वैल्यूज दी जाए। जहाँ मान के चलिए इसमें देखिए अर्धगोले का आयतन पूछा जाए और आपको त्रिज्या दी जाए अर्धगोले की, तो क्या करना, त्रिज्या का मान यहाँ रख देना, बाई पाई का मान पता ही है बाईस बटे सात, इसको सॉल्व कर देना, आंसर आ जाएगा। थोड़ा बहुत भी घुमा फिरा के पूछे तो आप आसानी से इसको बता सकते हैं। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। देखिएगा आगे, देखिए कुछ जो तरल पदार्थ है उनके आयतन भी पूछा जाए तो चलिए मैं शॉर्ट में आपको थोड़ी सी और बेसिक जानकारी बता दूं। कुछ इकाई है, जैसे एक लीटर आपसे पूछे, एक लीटर बराबर कितना होता है, एक लीटर को आप सॉरी मिलीलीटर में पूछा जाए, एक लीटर बराबर कितना होगा, एक हज़ार मिलीलीटर। ये बेसिक है, इतना तो आपको पता होना चाहिए, बाकी मैंने ट्रिक भी बताई उसके माध्यम से भी निकाल सकते हैं। ठीक है, अब एक गैलन काफ़ी बार आपके सामने आता होगा परीक्षा में या फिर आपने सुना होगा, एक गैलन कितना होता है, चार सौ चौवन मीटर के बराबर होता है। क्लियर है। देखिए रिवीजन के लिए एक क्लास है, बाकी डिटेल में ऑलरेडी सिलेबस के अनुसार पढ़ा चुका हूँ, मैं बार बार कह रहा हूँ। ठीक है, जिन विद्यार्थियों ने देख लिया है वो एक बार नीचे कमेंट्स में बताइएगा, और जिन्होंने नहीं देखा है वो प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। अब चलिए एक, एक हम यहाँ पे अभ्यास प्रश्न देखते हैं। देखिए आपके सामने यहाँ पे प्रश्न है, पढ़िएगा यहाँ पे, एक गिलास के दोनों सिरे समान है, ठीक है, माप दोनों समान माप के हैं। फिर से पढ़ता हूँ, एक गिलास के दोनों सिरे समान माप के हैं, उसमें आधा जल भरा है। यदि उसके एक सिरे का क्षेत्रफल 25 सेंटीमीटर हो और तथा गिलास 16 सेंटीमीटर गहरा हो, तब गिलास में कितना और पानी आ सकता है, इसे बताना ऑप्शन आपके सामने है। देखिए हम गिलास यहाँ पे ले लेते हैं, कह रहा है दोनों सिरे एक जैसे, तो एक जैसे हमने इस प्रकार से ले लिए, ठीक है, ऊपर से नीचे एक जैसा है। उसमें दिया भी है कि इसमें कैसा है, आधा जल भरा है, ठीक है, आधा यानी आधे भाग में क्या भरा है, जल भरा है। और कह रहा है कि यदि उसके एक सिरे का क्षेत्रफल, यानी एक सिरा ऊपर जो है इसका, एक सिरे का क्षेत्रफल कितना है, 25 सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि वर्ग सेंटीमीटर है। तो दूसरे का भी उतना ही होगा क्योंकि दोनों सिरे समान माप के हैं। तो पूछ रहा है तथा गिलास 16 सेंटीमीटर गहरा है, यानी कि इसकी लंबाई कितनी होगी, 16 सेंटीमीटर। गहराई की बात कर रहा है, यानी इसकी लंबाई दी है। पूछ रहा है तब गिलास में कितना और पानी आ सकता है। क्लियर बात है। तो ये आधा भरा है तो आधे का हमें बताना है, चूँकि इसका ही बता देना है। देखिए ये कितना भरा है उतना ही और आएगा इसमें, तो आधा आधा है। तो कुल मिला के जब इसका हमें क्या निकालना है, आयतन निकालना है। जब भी अंदर कुछ भरने की बात करें हमेशा आयतन निकालना है। और ये बेलनाकार आकृति बन गई, तो हमने देखा था बेलनाकार जो आकृति है या बेलन का आयतन कितना होता है। अभी हमने, मैंने आपको अभी फॉर्मूले में बताया था बेलनाकार जो आकृति उसका आयतन होता है पाई आर स्क्वायर एच. इस पूरे का आयतन होगा पाई आर स्क्वायर एच. चूँकि आधे का बताना है तो आधा कर दें, क्लियर बात है। अब यहाँ पे देखिएगा, देखिए या तो इसको सॉल्व करके त्रिज्या निकालें आर और एच ऊंचाई 16 दी है तो भी हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। और सरल देखें, देखिए ये वृत्त है तो वृत्त का क्षेत्रफल कितना होता है पाई आर स्क्वायर, और इसका क्षेत्रफल दिया है कितना 25, तो पाई आर स्क्वायर जगह 25 रख सकते हैं ऊपर, और एच हमें 16 दिया ही है ऊंचाई, और दो आधा करना है, दो से आठ बार कैंसिल, पच्चीस आठ दो सौ, पच्चीस आठ कितने होंगे दो सौ, और यहाँ पे आयतन आया सौ चूँकि तो ये कितना होगा सेंटीमीटर क्यूब, यानी कि घन इकाई में आता है। तो ऑप्शन आप चेक कर लीजिएगा हमने सही करा या नहीं करा, तो बी वाला उत्तर यहाँ पे राइट होगा। समझ में आ गया। इसी प्रकार से सवाल हल होते हैं। चलिए हम आगे और प्रैक्टिस सवाल देखते हैं। देखिए दूसरा सवाल भी हम देखते हैं जल्दी से। देखिए आगे है प्रश्न क्या है, यदि एक शंकु के आधार की त्रिज्या 3.5 सेंटीमीटर और ऊंचाई है 12 सेंटीमीटर, तब हमें शंकु का आयतन निकालना है। शंकु किस प्रकार से होता है दोस्तों, शंकु इस प्रकार से होता है ना, टोपी आकार से।
इसमें क्या क्या दिया, त्रिज्या, यानी कि इसकी त्रिज्या है तीन दशमलव पाँच इकाई सेंटीमीटर और ऊंचाई कितनी है, यहाँ से यहाँ तक की ऊंचाई दी है, ऊंचाई है बारह सेंटीमीटर। अब इसका आयतन पूछा है, चूंकि हमें शंकु का आयतन पता है एक बटे तीन पाई आर स्क्वायर एच, हमें बार बार लिखने की आवश्यकता नहीं है, आयतन निकाल रहा है। तो एक बटे तीन, देखिए पाई का मान कितना होता है बाईस बटे सात, आर त्रिज्या दी है तीन दशमलव पाँच, तो स्क्वायर होगा दो बार, और ऊंचाई एच कितना होगा बारह। इसको सॉल्व कर ले, हमारा आंसर आ जाएगा। देखिए सॉल्व करते हैं, एक दशमलव हटाएंगे ज़ीरो, एक हटाएंगे नीचे ज़ीरो, ठीक है, ये ऊपर वाली है इसमें नहीं है ना, गुणा में बारह है, तो ध्यान से देखना। हम सात से कैंसिल करें पैंतीस को, सात पाँच पैंतीस, अब पाँच से इसको कैंसिल कर दूँ, पाँच दूनी दस, अब दो से कैंसिल कर दूँ किसको, छः को, थोड़ा सा देखना है ना, और अब नीचे तीन से कैंसिल कर दूँ, तीन दूनी छः, थोड़ा सा आपको हो सकता है यहाँ पे दिक्कत हो रही हो। अब कितना बचा ऊपर देखिए, सब कट गया, ऊपर बचा बाईस गुणा यहाँ पे बचा पैंतीस और दो, और नीचे बचा बटे दस। तो इसको आप गुणा करेंगे कितना आएगा, देखिए बाईस दूनी चवालीस, चवालीस इंटू पैंतीस कर लीजिए और नीचे से एक अंक दशमलव। देखिए यहाँ पे मैं साइड में कर देता हूँ, या फिर आप कर सकते हैं इतना, तो आपके ऊपर छोड़ देता हूँ। बाईस दूनी कितना हो जाएगा चवालीस और गुणा पैंतीस करेंगे जो भी आएगा, और नीचे बटे दस है तो उसमें एक अंक बाद दशमलव रख देंगे तो आपका उत्तर आ जाएगा। तो इसका उत्तर मुझे नीचे कमेंट्स में बताइएगा, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं, देखिएगा आगे कुछ समय की जो मापन की इकाई है उनके बारे में देख लेते हैं। इसके बाद इसके जो नेक्स्ट वीडियो आएगी ज्योमेट्री को, ज्यामिति को लेकर जो सबसे महत्वपूर्ण है उसकी महामैराथन क्लास कल बिल्कुल देखना ना भूलिएगा, ठीक है। इसके बाद हम एक से दो और महामैराथन क्लास करेंगे जो कि आपके रिवीजन के लिहाज से महत्वपूर्ण होंगी। इसके बाद हम जो महत्वपूर्ण लगेगा प्रैक्टिस क्वेश्चनों को, या आप कमेंट्स में बता देना क्या कराना है, वो मैं आपको करा दूंगा। चूँकि मैथमेटिक्स पढ़ना चाहते हैं जो भी विषय आप नीचे कमेंट्स में बता देना। चलिए हम आगे बढ़ते हैं। अब देखिए आगे समय का मापन, समय का मापन, अब इसको समझिएगा समय का मापन क्या होता है। सबसे पहले हम यहाँ पे घड़ी की बात कर लें, ठीक है। घड़ी आप सबने देखी होगी और जिसने नहीं देखी है वो एक बार कमेंट्स में ज़रूर बताना। देखिए घड़ी में आपने अक्सर देखा होगा ए एम और पी एम, ठीक है, ए एम पी एम आपने बहुत देखा होगा या आपने अलार्म लगाया हो तभी ए एम पी एम को आप समझते होंगे। अब इसी को हम पहले समझ लेते हैं। घड़ी में बेसिक सी जानकारी आपको पता भी होगा, बाईस सॉरी चौबीस घंटे होते हैं घड़ी में टोटल, ठीक है। आ, इसमें बारह बारह घंटे के दो अंतराल होते हैं। अब जो रात्रि है, रात्रि कितने, बारह बजे से कब तक, दोपहर बारह बजे तक का समय क्या कहलाता है? देखिए, रात्रि बारह बजे से दोपहर बारह बजे तक के समय को हम पूर्वाह्न कहते हैं। इसमें कंफ्यूज मत होना, बहुत सारे विद्यार्थी कंफ्यूज हो सकते हैं। रात्रि बारह से सुबह जो दोपहर के बारह बजेंगे इसको हिंदी में पूर्वाह्न कहते हैं और इंग्लिश में ए एम यानी कि इसका फुल फॉर्म होता है एंटी मेरिडियन, ठीक है, ए एम यानी कि एंटी मेरिडियन ए एम। रात को बारह, सुबह बारह बजेंगे तो ए एम, और जो दोपहर है, दोपहर के बारह बजे से अब रात्रि के कितने बजेंगे? बारह, तो ये समय कैसा होगा हमारा? अपराह्न का होगा, यानी कि पीएम का होगा। पीएम यानी कि पोस्ट मेरिडियन। क्लियर है? इसमें बहुत सारे विद्यार्थी कंफ्यूज होते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और छोटी-छोटी जानकारी है वो देख लेते हैं हम। रेलवे घड़ी को आपने देखा होगा, उसमें किस प्रकार से बजते हैं, बाईस, तेईस, चौबीस, है ना, यानी कि उसमें चौबीस घंटे के अनुसार बजते हैं। लेकिन हम जो नॉर्मल घड़ी उपयोग करते हैं उसमें बारह के बाद एक, दो, तीन, चार इस प्रकार से बजते हैं। इतना आपको पता होगा। और भी आपको बहुत सारी जानकारी पता होंगी, लेकिन फिर भी देख लेते हैं। एक मिनट बराबर कितने होते हैं? साठ सेकंड होंगे एक मिनट में। क्लियर है? और एक घंटे में मिनट की बात करें, एक घंटे में मिनट कितने होंगे? वो भी साठ होंगे। क्लियर है इतना? अब हम कुछ और यहाँ पे इकाई है समय की, उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। देखिएगा यहाँ पे चौबीस घंटे का क्या होता है? एक दिन हो जाता है, चौबीस घंटे होगा यानी कि एक दिन हो गया। पंद्रह दिन का क्या हो जाता है? पंद्रह दिन का एक पक्ष हो जाता है। आगे बात करें तीस या इकतीस में नौ सामान्यतः हमारा एक क्या हो जाता है? माह हो जाता है। ठीक है, फरवरी चूँकि अट्ठाईस की होती है। और तीन सौ पैंसठ दिन का क्या होता है? एक वर्ष होता है। जब लीप वर्ष पड़ती है तो वो तीन सौ छियासठ दिन होते हैं, और तीन सौ छियासठ दिन को हम क्या कहते हैं? लीप वर्ष कहते हैं। लीप वर्ष फरवरी उनतीस की हो जाती है। और बारह माह को हम क्या कहते हैं? एक वर्ष हो गया। ठीक है, अब और देखिए जो सौ वर्ष हो जाती हैं तो कहा जाता है कि एक शताब्दी पूरी हो गई। क्लियर है? सात दिन को क्या कहते हैं? एक सप्ताह कहा जाता है। और दो पक्ष को एक महीना, और बावन सप्ताह यदि आपको हो जाए तो बावन सप्ताह यानी कितना होगा? एक वर्ष। ठीक है, दस वर्ष को क्या कहा जाता है? दशक कहा जाता है कि एक दशक बीत चुकी है। ठीक है, इतनी बेसिक सी जानकारी आपको समय के बारे में पता होंगी। अब समय से रिलेटेड जो क्वेश्चन आते हैं वो मैं सब कुछ बहुत अच्छे से पढ़ा चुका हूँ, तो आप डिटेल में वीडियोस देख लेना, अभी यहाँ पर पढ़ाने की कोई आवश्यकता नहीं है।
आपने वीडियोस देखी हैं तो आपको बहुत अच्छा समझ आ गया होगा। जिन विद्यार्थियों ने कंप्लीट मैथमेटिक्स वीडियोस के माध्यम से प्लेलिस्ट में पढ़ा है, एक बार नीचे कमेंट्स में बताइएगा। जिन्होंने नहीं पढ़ा अभी भी समय है, पढ़ लेना। हिंदी व्याकरण को भी हल्के में ना लें, उसकी वीडियो भी कंप्लीट डली है, बहुत अच्छे से मैंने पढ़ाया है, एक एक बात छोटे से छोटी बहुत बारीकी से समझाई हिंदी व्याकरण। एक बार हिंदी व्याकरण आप पढ़ते हैं तो एम पी एस आई हो गया, पटवारी हो गया, या फिर जितने भी अदर एग्ज़ाम हैं जिसमें हिंदी पूछी जाती, ctet हो गया, यूपी टेट हो गया, इन सभी में हिंदी व्याकरण भी बहुत ज़्यादा काम आएगी। तो हिंदी को भी बिल्कुल इग्नोर ना करें, गणित विषय को भी पढ़ें, पर्यावरण सभी विषय को बराबर बराबर महत्व दें। बाल विकास भी बहुत महत्वपूर्ण है, उसको भी बिल्कुल अच्छे से पढ़ें। और दोस्तों आ, मैंने एक वीडियो भी अभी डाली हुई है तो उसको देख लेना सजेशन के लिए, ठीक है। और आपको यदि नोट्स चाहिए तो हैंड रिटन अच्छे नोट्स हैं जिससे आपका रिवीजन बहुत अच्छे से हो जाएगा। तो मुझे टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, ठीक है। तो वहाँ से प्रोसेस आपको पता चल जाएगी। चूँकि अब समय कम है तो नोट्स आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगे, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। नेक्स्ट महामैराथन बिल्कुल देखना ना भूलें। ज्योमेट्री की बहुत बेसिक सी जानकारी दूंगा, बेसिक से बिल्कुल हाई लेवल तक क्वेश्चन भी सॉल्व कराऊंगा, ठीक है। ज्योमेट्री से जब भी प्रश्न आते हैं तो बच्चे बहुत ज़्यादा गलत करते हैं, तो मैंने एक बार उसको पहले पढ़ा चुका हूँ, लेकिन फिर से दोबारा उसकी बहुत महत्वपूर्ण जानकारी अगली वीडियो में बताने वाला हूँ, तो ज़रूर देखिएगा। और आप जिन विद्यार्थियों का जिस भी तारीख का एग्ज़ाम है एक बार नीचे कमेंट से बता दीजिएगा। मैं हो सकता है कि पाँच तारीख से लेकर अगले कुछ दिनों तक भोपाल रहूं, तो जिस एग्ज़ाम सेंटर पर आपका रहेगा तारीख और एग्ज़ाम सेंटर यदि आपको आ गया हो तो एग्ज़ाम सेंटर भी बता देना, तो मैं आपके सेंटर पर भी आऊँगा। हो सकता है आपसे मिलना हो जाए, लेकिन आप अच्छे से पढ़िएगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा बातें हो गई वीडियो के बाद में, लेकिन एक एक बात काम की है, पढ़ाई के साथ कुछ अच्छी सजेशन भी हमें सुनना चाहिए। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं करा, चैनल सब्सक्राइब कर लेना और वीडियो को लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।